नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम DTH रिसीवर का पावर सप्लाई रिपेयर करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक पावर सप्लाई है, ये बिल्कुल डेड है, यानी हमारे आउटपुट पे कोई भी वोल्टेज इसमें नहीं आ रहा है। आज की इस वीडियो में हम इसका फॉल्ट फाइंडिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आइए सबसे पहले इसको हम चेक कर लेते हैं, आपको चेक करके दिखा देते हैं कि भाई ये पूरी तरह से डेड बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए चेक करने के सबसे पहले यहाँ पे हमें दो वायर जोड़ने होंगे जो कि हमें एसी से कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ मैं दो एसी से कनेक्ट करने के लिए इस तरह का दो वायर यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों वायर जोड़ लिया हमने, अब इसको हम सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। तो देखिए सप्लाई हमने लगा दिया यहाँ पे। अब आउटपुट पे वोल्टेज चेक करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है आउटपुट पे हमारा वोल्टेज यहाँ इस पावर सप्लाई में तीन दशमलव चार और बाकी आपका चौदह वोल्ट बीस वोल्ट इस तरह से सप्लाई हमको मिलता है, ठीक है। तो इसका मल्टीमीटर का हम ब्लैक पार्ट जो है कि ग्राउंड कर देंगे और बीस वोल्ट के रेंज में रख लेना मल्टीमीटर। किसी भी साइड से आप दो नंबर का पिन जो देखेंगे, यहाँ जो आपका आउटपुट वायर है इसका जो चाहे इधर से चाहे इधर से आपका दो नंबर पिन जो होता है वो ग्राउंड होता है, ठीक है। तो ग्राउंड पे एक वायर हम इस तरह से लगा लेंगे और इसके आउटपुट पे वोल्टेज यहाँ पे चेक करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कोई भी वोल्टेज यहाँ पे ये हमको इस तरह से नज़र नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ देख लीजिए, यहाँ हमको पंद्रह वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए पंद्रह वोल्ट मिल रहा है और यहाँ पे ग्यारह वोल्ट मिल रहा है, जबकि ये वोल्टेज हमको मिलना चाहिए कितना, यहाँ लगभग चौदह पंद्रह वोल्ट और ये बीस वोल्ट से ऊपर मिलता है। और यहाँ पे हमारा जो थ्री पॉइंट कुछ वोल्ट मिलता है यानी साढ़े तीन वोल्ट के आसपास, वो वोल्टेज बिल्कुल भी यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसमें हमने इधर का कोई भी मतलब सभी पार्ट को चेक कर लिया, लेकिन यहाँ कोई भी फॉल्ट हमको इस पार्ट में नहीं मिला। यानी जैसा कि यह पावर सप्लाई हमारा दो सेक्शन में होता है, एक आपका प्राइमरी होता है, एक सेकेंडरी होता है। जैसे ये हमारा जो एसएम ट्रांसफार्मर लगा हुआ ड्राइवर, ये आधा आपका प्राइमरी से जुड़ा होता है, आधा सेकेंडरी से जुड़ा होता है, ठीक है। तो हमने सेकेंडरी के सभी पार्ट को चेक कर लिया। जैसे कि इस तरह से ख़राब होने में क्या होता है, एक सप्लाई मिल रही दूसरी नहीं मिल रही है, तो आपका ये S M P S sorry ये ट्रांसफार्मर का कॉयल ओपन हो सकता है, ठीक है। तो आइए इसको भी हम चेक करके एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ पे हमारे जो ये ट्रांसफार्मर के जो पांच लेग हैं, ये सभी कंटिन्यूटी आपस में देने चाहिए और सभी पिनें हमारी आपस में कंटिन्यूटी दे रही हैं। तो यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ जो भी आउटपुट में डायोड लगे हुए हैं वो डायोड भी हमारे सब सही हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस तरह से सभी डायोड हमारे सही हैं, हमने एक एक डायोड को चेक कर लिया। तो दोस्तों यहाँ पे अब बात यह है कि ये खराबी हमारी इधर से नहीं है तो खराबी है कहाँ से? तो इसका फॉल्ट दोस्तों इस साइड से है, हमारा प्राइमरी से। अक्सर देखा जाता है ये कि अगर कुछ भी वोल्ट बन रहा है तो ज़्यादा करके प्रॉब्लम हमारा ये सेकेंडरी में होता है, लेकिन इस पावर सप्लाई में यहाँ जो फॉल्ट है हमारा प्राइमरी में है। अब आइए हम प्राइमरी का कुछ वोल्टेज आपको चेक करके दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ हमारा इस कैपेसिटर पे वोल्टेज जो आना चाहिए वो आ रहा है कि नहीं, यहाँ हमारे ये ट्रांसफार्मर से कॉइल से होके आ रहा है वो आ रहा है कि नहीं, सभी आप यहाँ पे एक बार देख लीजिए। तो देखिए हमने सप्लाई फिर से लगा दिया और मल्टीमीटर अब रख लेंगे हम यहाँ एक हज़ार वोल्ट के रेंज में, ठीक है। तो यहाँ मैं माइनस लगा देता हूँ चूँकि कैपेसिटर का माइनस है, और प्लस पे हम लगाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमको जो वोल्टेज मिल रहा है यहाँ दो सौ अठहत्तर वोल्ट हमको यहाँ मिल रहा है, ठीक है। यानी यहाँ वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है। अब यही सप्लाई हम यहाँ पे आती है और यही सप्लाई ये कॉइल से होके इस पॉइंट पे आती है। तो यहाँ तक हमको सप्लाई प्रॉपर मिल रही है, ठीक है, यहाँ तक प्रॉपर सप्लाई मिल रही है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपको वन पॉइंट कुछ वोल्ट मिलता है, ठीक है, इस, इस लेग पे आपको वो सप्लाई हमको यहाँ पे नहीं मिल रही है। ठीक यही एक वन पॉइंट वोल्ट कुछ वोल्ट के आसपास हमको ये कपलर पे मिलता है, जो कि कपलर पे बहुत कम आ रहा है। देखिए यहाँ पॉइंट फोर के आसपास, ठीक है, और ये पिन हमारी ग्राउंड होती है, तो यहाँ पर भी वोल्टेज कम मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप सप्लाई निकाल देते हैं और इधर के पार्ट को हम चेक कर लेते हैं एक बार। इससे पहले चेक करने से पहले आपको क्या करना है, इस कैपेसिटर को आपको एक बार यहाँ इस तरह से शॉर्ट कर लेना है, ठीक है। तो शॉर्ट कर दिया हमने। अब देखिए यहाँ पे हमारा पार्ट कितने लगे हुए हैं, एक रजिस्टर लगा हुआ है, एक कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये कपलर है और एक आईसी है, एक डायोड है, एक कैपेसिटर है। तो रजिस्टर को चेक करने के लिए हम यहाँ लगा लेंगे मल्टीमीटर, सॉरी यहाँ पे 20 किलो में लगा लेंगे, 20 के वाले पे लगा लेंगे तो यहाँ हमारा ये 10 के का रजिस्टर लगा हुआ ये हमारा बड़ी आसानी से चेक हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं नौ दशमलव आठ दो ये हमारा सही बता रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ डायोड हम चेक करेंगे तो डायोड चेक करने के लिए फिर हमको बजर मोड में जाना होगा। एक साइड से रीडिंग दिया और दूसरे साइड से नहीं रीडिंग दिया, ये भी हमारा सही है। ये कैपेसिटर हम चेक कर लेंगे और यहाँ दोस्तों ये हमारा सर्किट में लगे लगे कैपेसिटर नहीं चेक हो सकता, यहाँ पे आपका सर्किट का जो रेजिस्टेंस वो शो कर देगा, ठीक है। इसके बाद कपलर पे हम देख लेंगे कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। तो यहाँ देखिए कपलर पे हम चेक कर रहे हैं तो कोई भी शॉर्टिंग नहीं मिल रहा है। तो यहाँ काफ़ी चीज़ें खोजने के बाद, ठीक है, तो हमने क्या किया, इस आईसी को चेंज किया। तो आइए हम आईसी को चेंज करके आपको दिखा देते हैं। भाई देखिए हमारा हाफ ये काम कर रहा है, यानी यहाँ 15 वोल्ट और 10 वोल्ट सप्लाई मिल रही है, जबकि यहाँ जो 5 वोल्ट या साढ़े इस सप्लाई में साढ़े तीन वोल्ट मिलता है वो सप्लाई नहीं मिल रही है। तो उसका फॉल्ट यहाँ से है। आइए हम इसको दिखाते हैं आपको, ठीक है। तो आईसी फटाफट हम निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आईसी लगभग हमारा देखिए निकल चुका है। इस तरह से हम सभी सोल्डर को यहाँ से हटा लेते हैं, ठीक है। सभी सोल्डर हमारे हट चुके हैं और आईसी अब हमारा बाहर निकल जाएगा। तो देखिए आईसी हमारा बाहर निकल गया। तो यहाँ पे दोस्तों जो हमारे पास ये इसमें जो आईसी लगा हुआ है वो है ए पी अस्सी बाईस, ठीक है। तो हमारे पास ए पी अस्सी बाईस आई सी नहीं है, हमारे पास आईसी है जो आपका बाइपर बाईस ए, यहाँ देख सकते हैं बाइपर बाईस ए है, ठीक है। तो इस आईसी को हमें लगाना है, लेकिन बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, आईसी बदलते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ आप पीसीबी पे देख सकते हैं, यहाँ चार लेग जो आपस में शॉर्ट है, ठीक है। तो जो आईसी आप लगा रहे हैं बाइपर बाईस ए, इसके चार लेग जो आपस में ये सो मतलब बीप की आवाज़ दे, वही आईसी इसमें लगेगा। चूँकि एक आता है दो लेग बीप देता है और ये एक लेग होता है, एक आईसी होता है जो चार लेग आपस में बीप देता है। देखिए आईसी इसे लगेगा, जैसे कि यहाँ पे हमारा एक साइड में कट है तो यहाँ पे भी कट है, ठीक इसी तरह बैठता है। तो ऊपर वाले पिनों को हमको चेक कर लेना होगा इसका बीप, ठीक है, कि चारों पिनें जो हमारी आपस में बीप दे रही हैं या नहीं दे रही हैं। तो यहाँ देखिए एक को हमने कनेक्ट कर दिया और यहाँ सभी पिनें हमारे देखिए बीप की साउंड सुनाई दे रही है, ठीक है। तो ये हमारा इस तरह से हमको चेक कर लेना है कि चारों लेग हमारा निगेटिव अर्थ है कि नहीं है, ठीक है। चार लेग जो है इसके आपस में बीप का साउंड देना चाहिए। अब लगाना मैंने बता दिया कि जो कट का निशान है उसी तरह से आपको देख के आपको आईसी लगा देना है। तो यहाँ हमने आईसी को लगा दिया, फटाफट इसके सभी पिनों को हम सोल्डिंग कर देते हैं। सोल्डिंग करके आपको एक बार ये चेक कर लेना है कि कोई पिन इसकी आपस में सटी न रहे, ठीक है। इस तरह से आपका कोई भी लेग सटा न रहे। तो वहाँ पे थोड़ा सा ब्रश व्रश मार लेंगे और साफ़ कर लेंगे इसको, क्योंकि कोई भी अगर इसमें अगर आपका सोल्डर वगैरह चिपका होगा तो वो क्लीन हो जाएगा, जिससे कोई ख़राब होने का डर नहीं रहेगा। तो इसको हम अच्छी तरह से यहाँ पे पेट्रोल से साफ़ कर लेंगे, ठीक है। साफ़ कर लेने के बाद देख लेंगे कोई भी लेग हमारा आपस में सटा न हो, ठीक है। अब आइए इस पे हम सप्लाई देते हैं और इसका सप्लाई चेक करते हैं आउटपुट पे।
तो यहाँ हमने सप्लाई दे दिया है, ठीक है, यहाँ देख सकते हैं सप्लाई हमने लगा दिया है। अब इसके आउटपुट पे वोल्टेज एक बार चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर रखेंगे यहाँ डीसी 20 वोल्ट के रेंज में और ब्लैक प्राड हम यहाँ पे ग्राउंड कर देंगे किसी भी एक लेग पे, या सॉरी यहाँ निगेटिव पे, यानी दो नंबर पिन जो होता है यहाँ पे हम एक ग्राउंड कर देंगे। अब यहाँ देख सकते हैं जो हमारा कोई भी बोल्ट यहाँ पे नहीं शो हो रहा था, वहाँ पे 3.47 वोल्ट यहाँ पे हमको मिलने लगा, ठीक है। दो नंबर ग्राउंड होता है, तीन नंबर यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमको 20 वोल्ट से ज़्यादा यहाँ पे सप्लाई मिल रही। देखिए यहाँ पे 20 से प्लस यहाँ सप्लाई आ रही कभी कभी, ठीक, 19 से प्लस है। इसके बाद यहाँ यहाँ चार नंबर पे देखेंगे तो तेरह दशमलव पाँच दो, यानी ये भी सप्लाई हमारी प्रॉपर आने लगी। ये फिर ग्राउंड है और ये लेग हमारा यहाँ पे आपस में सटा हुआ है, ठीक है। तो कार्ड को चलाने के लिए सप्लाई जाती है थ्री पॉइंट फोर सेवन। तो दोस्तों आपने देखा ये कार्ड हमारा सप्लाई बना रहा था, लेकिन कुछ सप्लाई नहीं बन रहा था। तो हम ऐसे में यहाँ अपने आउटपुट में ढूंढते कि हमारा कोई पार्ट यहाँ पे ख़राब है, लेकिन ऐसा नहीं, यहाँ आईसी के कारण हमारा ये कार्ड यहाँ पे जो है कि 3.4 वाला बोल्ट नहीं बना रहा था। तो आपको मैंने लाइव वीडियो दिखाया है, ऐसा नहीं है कि हमने यहाँ कोई कट पिट किया है। तो दोस्तों इस तरह से आप फॉल्ट को भाई थोड़ा मेहनत करके निकालना पड़ता है, थोड़ा समय देना पड़ता है, वैसे ही नहीं मिलता, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।